नमस्कार दोस्तों, मैं शुभम स्वागत करता हूं हमारे और आपके YouTube channel online process में। दोस्तों इस वीडियो में हम आपको voter ID card online apply करने के बारे में बताने वाले हैं। दोस्तों अगर आप इस वीडियो को अंत तक देख लेते हो तो आप घर बैठे voter ID card online apply कर सकते हैं। इसमें दोस्तों यहाँ पर क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगने वाला है, कि कैसे आवेदन करना है, आवेदन करने के बाद उसका स्टेटस कैसे चेक होगा, इससे स-, इस सब से संबंधित दोस्तों यहाँ पर सारी जानकारी आपको इस वीडियो में बताई जाएगी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके अपने सारे व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर जरूर कीजिएगा। सबसे पहले दोस्तों हम आपको बता दें कि यहाँ पर वोटर आईडी ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए महत्वपूर्ण दस्तावेज क्या-क्या है, यानी दोस्तों इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट की बात करें तो दोस्तों इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है, आपको यहाँ पर दो तरह का यहाँ पर डॉक्यूमेंट देना पड़ता है, एक यहाँ पर एड्रेस प्रूफ और एक आइडेंटिटी प्रूफ और एक यहाँ पर फोटो। तीन यहाँ पर डॉक्यूमेंट चाहिए। तो तीन डॉक्यूमेंट में यहाँ पर दोस्तों एक तो हो गया फोटो, एक एड्रेस प्रूफ में आप यहाँ पर बैंक का पासबुक या फिर बिजली कनेक्शन या फिर कोई और यहाँ पर डॉक्यूमेंट आप दे सकते हैं जो एड्रेस प्रूफ में मांगा जाता है। मैंने दोस्तों आपको बताऊंगा पीछे स्क्रीन पर कि आपको यहाँ पर क्या-क्या डॉक्यूमेंट मांगा जाएगा। और साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर एक आपको आधार कार्ड, माने तो दोस्तों यहाँ पर ए, आपके पास अगर बैंक का पासबुक और यहाँ पर आपका ब-, आधार कार्ड और फोटो, तीन चीज़ अगर आपके पास रहता है तो आप नॉर्मली voter id card का अप्लाई घर बैठे भी कर सकते हैं। चलिए अपने पीसी स्क्रीन पर चलते हैं और आपको सारी जानकारी स्टेप बाय स्टेप बता देते हैं। ये चीज़ मैं आपको पीसी स्क्रीन पर यानी लैपटॉप के स्क्रीन से बता रहा हूँ, आप मोबाइल के स्क्रीन से भी सेम टू सेम यही प्रोसेस कर सकते हैं, अपने मोबाइल फ़ोन से भी तो सेम यही प्रोसेस रहेगा। चलिए जानकारी को समझ लेते हैं कैसे कैसे यहाँ पर ऑनलाइन आवेदन करना है। सबसे पहले दोस्तों आपको यहाँ पर आ जाना है ऑनलाइन प्रोसेस डॉट कॉम पर। इस वेबसाइट पर आने के बाद यहाँ पर आपको सर्च करना है वोटर, वोटर आईडी यहाँ पर सर्च कीजिएगा तो यहाँ पर दोस्तों वोटर आईडी से संबंधित यहाँ पर आर्टिकल जो भी होगा यहाँ पर आपको मिल जाएगा। Voter ID card online apply, online apply Bihar 2022। या फिर दोस्तों आप गूगल पर सर्च कीजिएगा voter ID card online apply 2022 online process, तो फर्स्ट पर आपको दोस्तों ये वेबसाइट मिल जाएगा। इस वेबसाइट को ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का आर्टिकल ओपन होगा। नीचे स्क्रॉल कीजिएगा, यहाँ पर दोस्तों आपको नीचे इंपॉर्टेंट लिंक में अप्लाई ऑनलाइन का लिंक मिल जाएगा। इस पर दोस्तों यहाँ पर क्लिक here पर क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने एक वेबसाइट ओपन होगा N V S P dot in. इस वेबसाइट के माध्यम से ही यहाँ पर वोटर आईडी का ऑनलाइन आवेदन किया जाता है। तो सबसे पहले दोस्तों आपको इस वेबसाइट में एक आपका आईडी और पासवर्ड होना चाहिए। आईडी और पासवर्ड बनाने के लिए आपको यहाँ पर लॉगिन या फिर रजिस्टर पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आईडी और पासवर्ड आपसे पूछा जा रहा है। यहाँ पर आपके पास आईडी और पासवर्ड है तो आप यहाँ पर लॉगिन कर सकते हैं, नहीं तो फिर आप यहाँ पर don't have account register new account पर आपको क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर सबसे पहले आपको यहाँ पर मोबाइल नंबर डालना है। यहाँ पर मैंने यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर और यहाँ पर कैप्चा को फिलअप कर लिया। अब यहाँ पर सेंड ओटीपी पर मैं क्लिक करूंगा। सेंड ओटीपी पर क्लिक करने के बाद ये जो नंबर है दिया गया है, इस नंबर पर आपका एक ओटीपी गया है, उस ओटीपी को आपको यहाँ पर फिलअप करना है। तो चलिए मैं यहाँ पर ओटीपी को फिलअप कर लेता हूँ। अपना कस्टमर से पूछ करके आपको यहाँ पर ओटीपी को फिलअप कर लेना है। मैंने यहाँ पर ओटीपी को फिलअप कर लिया है। वेरीफाई ओटीपी पर मैं क्लिक कर लेता हूँ। वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपके पास ऑप्शन आ रहा है कि आपके पास एपिक नंबर है या फिर नहीं। तो हमें यहाँ पर न्यू रजिस्ट्रेशन करना है, तो हम यहाँ पर मेरे पास ईपिक का नंबर नहीं है तो मैं डोंट हैव EPIC number पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ पर नाम, first name, last name, email ID, password और कंफर्म पासवर्ड, ये इतना सारा डिटेल को फिल करेंगे। मैंने यहाँ पर सारा डिटेल को फिल कर लिया है। अब यहाँ पर रजिस्टर पर मैं क्लिक कर लेता हूँ। रजिस्टर पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर हमारा रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली हो चुका है। अब यहाँ पर हमारा पासवर्ड, आईडी और आईडी और पासवर्ड डाल करके हमें लॉगिन करना है। तो हमारा आईडी और पासवर्ड यहाँ पर ऑटोमेटिक आ चुका है। मैं यहाँ पर कैप्चा को फिल करूँगा। कैप्चा फिल करने के बाद यहाँ पर लॉगिन पर हम क्लिक कर लेंगे। लॉगिन पर क्लिक करने के बाद हमारा आईडी और पासवर्ड लॉगिन हो चुका है। अब हमें क्या करना है, हमें यहाँ पर न्यू रजिस्ट्रेशन करना है, यानी दोस्तों फ्रेश यहाँ पर इनरोलमेंट करना है। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं फ्रेश यहाँ पर इनरोलमेंट यहाँ पर दिया हुआ है, तो इस पर हम क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद अब हमसे पूछा जा रहा है कि क्या आप इंडिया के रेसिडेंस रहने वाले, इंडिया के रहने वाले हैं, तो ऊपर वाले को टिक करना है। और यहाँ पर आपसे स्टेट पूछा जा रहा है कि आप किस स्टेट से बिलोंग करते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपका असेंबली, यानी दोस्तों आपका बूथ असेंबली कहाँ, असेंबली कहाँ है, यानी दोस्तों आपका पार, पार्लियामेंट ये सब जो होता है आपका ये कहाँ पर है। तो मेरा यहाँ पर सासाराम है, तो मैं यहाँ पर सासाराम को सेलेक्ट कर लूँगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर स्टेट आपका ऑटोमेटिक फिल रहेगा। डिस्ट्रिक्ट का नाम आपको फिलअप करना है जहाँ पर आपका घर होगा। अब यहाँ पर हाउस नंबर पूछा जा रहा है, हाउस नंबर, स्ट्रीट और यहाँ पर विलेज, पोस्ट ऑफिस यहाँ पर पूछा जा रहा है और पिन कोड। तो दोस्तों हाउस नंबर में आप अपना वार्ड नंबर या फिर अगर आपका घर मकान नंबर है तो डाल सकते हैं, या फिर आप जीरो जीरो डाल दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर दोस्तों आप अपना वार्ड नंबर फिलअप कर लीजिएगा। मैं यहाँ पर वार्ड नंबर फिलअप कर लेता हूँ। वार्ड नंबर फिलअप करने के बाद नीचे यहाँ पर विलेज पोस्ट पिन कोड डाल लीजिएगा। मैंने यहाँ पर अपना एड्रेस को फिलअप कर लिया। अब यहाँ पर डेट हमें पूछा जा रहा है कि आप कब से यहाँ पर रह रहे हैं, तो मैं यहाँ पर इनका नॉर्मली जितना डेट ऑफ बर्थ है मैं वहाँ से यहाँ पर उतना तारीख से मैं यहाँ पर फिल कर लूँगा। जैसे दोस्तों इनका डेट ऑफ बर्थ है तेईस तेईस दो उन्नीस सौ पंचानवे, तो मैं यहाँ पर वो डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर मैं फिल कर लूँगा। इसी तरह से दोस्तों आपको भी यहाँ पर फिलअप कर लेना है। आपको यहाँ पर जब से आप यहाँ पर रह रहे हैं उतने तारीख से आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। नीचे स्क्रॉल करना है। नीचे दोस्तों आपको एड्रेस प्रूफ मांगा जा रहा है। मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि मैं आपको स्टार्ट बताऊंगा कि एड्रेस प्रूफ में क्या क्या लग रहा है। नॉर्मली मैंने बैंक पासबुक सेलेक्ट करने के लिए ऑप्शन दिया था, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर एड्रेस प्रूफ में आपको आधार का कहीं पर भी ऑप्शन नहीं मिल रहा है। यहाँ पर इंडियन पासपोर्ट, ड्राइविंग लाइसेंस या फिर आपको यहाँ पर राशन कार्ड, इनकम टैक्स असिस्ट यहाँ पर ऑर्डर पूछा जा रहा है, यहाँ पर टेलीफोन बिल या फिर दोस्तों आप इलेक्ट्रिसिटी बिल या फिर बैंक का पासबुक यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं। बैंक का पासबुक आपका मिनिमम एक ईयर ओल्ड होना चाहिए। तो चलिए मैं यहाँ पर अपना बैंक का पासबुक ही सेलेक्ट करूँगा। यहाँ पर मैं अपना बैंक का पासबुक यहाँ पर अटैच कर लूँगा। अब यहाँ पर दोस्तों आपसे पूछा जा रहा है कि आपके घर में, आपके फैमिली में कोई और एक वोटर आईडी नंबर है, इपिक नंबर है, तो यहाँ पर फिलअप कीजिए, नहीं तो आप ऐसा छोड़ सकते हैं क्योंकि ये स्टार मार्क नहीं लगा हुआ है। तो मैं यहाँ पर सारा डिटेल को फिल कर लिया हूँ। नेक्स्ट पर मैं क्लिक करूंगा और नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद दोस्तों अब हमसे यहाँ पर पूछा जा रहा है डेट ऑफ बर्थ, यानी दोस्तों आपका डेट ऑफ बर्थ कितना है वो यहाँ पर पूछा जा रहा है। तो मैं यहाँ पर अपना डेट ऑफ बर्थ को फिलअप करूंगा।
Date of birth fill up करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर आपका विलेज का नाम पूछा जा रहा है, तो मैं अपना विलेज का नाम फिल कर लूँगा। विलेज का नाम फिलअप करने के बाद नीचे यहाँ पर दोस्तों आपसे स्टेट पूछा जा रहा है, स्टेट आपको फिल कर लेना है। उसके नीचे दोस्तों आपको यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट पूछा जा रहा है, डिस्ट्रिक्ट को यहाँ पर अपना फिलअप कर लेना है कि आपका डिस्ट्रिक्ट कौन सा है। नीचे दोस्तों आपको यहाँ पर पूछा जा रहा है एज, एज का सर्टिफिकेट। तो एज का सर्टिफिकेट दोस्तों यहाँ पर हम अपना आधार कार्ड को सिलेक्ट करेंगे, आधार कार्ड यहाँ पर हम अपलोड कर लेंगे। आधार कार्ड अपलोड करने के बाद दोस्तों यहाँ पर एक आ रहा है एज डिक्लेरेशन फॉर्म। तो दोस्तों हमें ये एज डिक्लेरेशन फॉर्म जो है इसे हमें फिलअप करना होगा। फिलअप करके यहाँ पर इसे स्कैन करके एप्लीकेंट का यहाँ पर सिग्नेचर करा करके आपको इसमें अपलोड करना होगा। तो चलिए मैं यहाँ पर अपना स्कैन करके इसे अपलोड कर लेता हूँ। यहाँ पर दोस्तों ये एनेक्सचर थ्री फॉर्म है, यहाँ पर इसमें आपको यहाँ पर भरने के लिए हम बता देते हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पर नाम फिलअप करना है, यहाँ पर अपने पिता या फिर अपने वाइफ या फिर अपने यहाँ पर अपने पिता का नाम फिलअप करना होगा। यहाँ पर एड्रेस अपना लिखना होगा। एड्रेस लिखने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपका विधानसभा कौन सा है वो यहाँ पर फिल करना होगा। कैंडिडेट का सिग्नेचर कर लीजिएगा। सिग्नेचर करने के बाद अब आपको यही फॉर्म को यहाँ पर नीचे अपलोड कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पर अपना फॉर्म को अपलोड कर लेता हूँ। फॉर्म अपलोड करने के बाद दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट पर आपको क्लिक करना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद दोस्तों अब यहाँ पर पर्सनल डिटेल आ जाता है। पर्सनल डिटेल में सबसे पहले आपको नाम लिखना है इंग्लिश में और यहाँ पर ऑटोमेटिक हिंदी में हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर यहाँ पर नाम में फर्स्ट नेम लिखना है और यहाँ पर दोस्तों नीचे सरनेम लिखना है। जैसे दोस्तों यहाँ पर शुभम कुमार हुआ तो शुभम ऊपर में लिखा जाएगा और नीचे यहाँ पर कुमार लिखा जाएगा। यहाँ पर दोस्तों हिंदी इंग्लिश दोनों ऑटोमेटिक हो जाएगा। यहाँ पर जेंडर आपको सेलेक्ट करना है, जेंडर मेल फीमेल जो भी होंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर फादर नेम सेलेक्ट करना है। फादर नेम में सबसे पहले आपको यहाँ पर टाइप सेलेक्ट करना है कि आप फादर नेम सेलेक्ट करना चाहते हैं या फिर यहाँ पर मदर सेलेक्ट करना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पर फादर सेलेक्ट करूँगा, यहाँ पर फादर का नाम यहाँ पर मैं फिलअप कर लूँगा। उसके बाद दोस्तों नीचे यहाँ पर डॉक्यूमेंट में यहाँ पर दोस्तों आपको अपलोड करना होगा आपको यहाँ पर अपना फोटो। तो चलिए मैं यहाँ पर सारा डिटेल को फिल करके यहाँ पर फोटो को अटैच कर लेता हूँ। मैंने यहाँ पर सारा डिटेल को फिल कर लिया है। यहाँ पर दोस्तों फोटो अपलोड करते वक्त आपको कुछ प्रॉब्लम हो सकता है, तो मैं यहाँ पर एक बार आपको दिखला देता हूँ। सबसे पहले मैं यहाँ पर चूज फाइल कर लेता हूँ। चूज फाइल में यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने फोटो थोड़ा सा स्पेस लेकर के मैंने क्रॉप किया हुआ है। अब इसे मैं अटैच करता हूँ ताकि यहाँ पर मेरा ये जो बीच का स्पेस है इसी में मैं यहाँ पर फिट कर सकूँ। तो दोस्तों यहाँ पर ये मेरा फिट हो चुका है। ये लगभग लगभग मैं ये जो आपका जो कर्सर दिख रहा है इसी के बीच आपका आना चाहिए, तभी दोस्तों आपका यहाँ पर होगा। तो मेरा यहाँ पर पहले से ही अपलोडेड है तो मैं इसे क्रॉप करके रखा हूँ। इसी तरह से दोस्तों आपको भी यहाँ पर क्रॉप कर लेना है। यहाँ पर नेक्स्ट पर अब क्लिक कर लेना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद दोस्तों अगर आप विकलांग हैं तो यहाँ पर आप सेलेक्ट कीजिएगा किस टाइप के आप विकलांग हैं, नहीं तो आप इसे छोड़ दीजिएगा। नीचे दोस्तों आपसे मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी पूछा जा रहा है, अगर आपको देना देने का मन है तो दीजिएगा, नहीं तो दोस्तों आप इसे ईमेल आईडी को यहाँ पर छोड़ सकते हैं। मोबाइल नंबर मैं यहाँ पर फिल कर लेता हूँ ताकि फ्यूचर में कोई भी मैसेज हो तो यहाँ पर पहुँच सके। मैंने यहाँ पर मोबाइल नंबर को भी फिलअप कर लिया है। नेक्स्ट पर मैं क्लिक कर लूँगा। अब यहाँ पर एक डिक्लेरेशन आ रहा है तो डिक्लेरेशन में यहाँ पर प्लेस मैं लिख देता हूँ। प्लेस लिखने के बाद यहाँ पर दोस्तों आपको अपना नेक्स्ट पर क्लिक कर लेना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद आपको एक प्रीव्यू दिखलाएगा पूरा। यहाँ पर जो प्रीव्यू फॉर्म जितना भी अभी तक हम लोगों ने फॉर्म फिलअप किया है उसका यहाँ पर एक प्रीव्यू दिखलाएगा।
इस प्रीव्यू में आपको पूरा डिटेल को मैच कर लेना है। अगर आपका डिटेल सारा चीज़ सही है तो आपको यहाँ पर नेक्स्ट करना है और सबमिट करना है। तो चलिए मैं एक बार प्रीव्यू को देख करके मिला लेता हूँ। फाइनली दोस्तों हमने यहाँ पर पूरा प्रीव्यू देख लिया है, मेरा यहाँ पर सारा चीज़ सही है। तो मैं यहाँ पर यहाँ पर सबमिट पर मैं क्लिक करूँगा और ये मेरा सबमिट हो जाएगा, फाइनल सबमिट हो जाएगा। अब जो भी कस्टमर अगर आपके पास आता है और आप बोलते हैं, वो बोलता है कि वोटर आईडी मेरा अप्लाई कर दीजिए, तो दोस्तों आप इसी तरह से अपना वोटर आईडी उनका अप्लाई कर दीजिएगा। अप्लाई करने के बाद दोस्तों एक फाइनल रिसीविंग मिलेगा, एक रेफरेंस नंबर मिलेगा, उस रेफरेंस नंबर को आपको यहाँ पर सबमिट करना पड़ेगा। मेरा दोस्तों यहाँ पर कुछ एरर किया है तो दोस्तों यहाँ पर मैं फिर से यही चीज़ अप्लाई करूँगा। अप्लाई करने के बाद मेरा रेफरेंस नंबर जो मिलेगा उसी रेफरेंस नंबर को हम प्रिंट आउट करके कस्टमर को दे देंगे और उसी रेफरेंस नंबर से यहाँ पर दोस्तों मेरा एप्लीकेशन का स्टेटस भी देखा जाएगा कि मेरा वो स्टेटस अभी क्या है। तो चलिए मैं यहाँ पर एक बार आपको रेफरेंस नंबर का स्टेटस चेक करके भी आपको दिखला देता हूँ। फाइनली दोस्तों यहाँ पर सबमिट करने के बाद कुछ इस तरह से यहाँ पर आता है। यहाँ पर आपका रेफरेंस नंबर यही होता है, इसी रेफरेंस नंबर से आप अपना स्टेटस चेक कर सकते हैं। चलिए मैं इसे कॉपी कर लेता हूँ। ट्रैक एप्लीकेशन स्टेटस यानी ट्रैक स्टेटस पर हम क्लिक करेंगे। यहाँ पर इंटर रेफरेंस नंबर डालने के लिए हमें बोला जा रहा है, तो मैं यहाँ पर रेफरेंस नंबर को डालूंगा, ट्रैक स्टेटस पर मैं क्लिक कर लूँगा। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं उनका यहाँ पर आ रहा है नाम, फर्स्ट नेम, लास्ट नेम और उनका स्टेट आ रहा है, असेंबली आ रहा है और यहाँ पर फॉर्म सिक्स ये अप्लाई किए हुए हैं। ये अभी सबमिटेड पर है, B L O, B L O के पास ये जाएगा, वहाँ से वेरीफाई होगा, उसके बाद फील्ड वेरीफाई होगा, उसके बाद एक्सेप्ट या रिजेक्ट का यहाँ पर मैसेज आएगा। तो आप यहाँ पर वेट कीजिए, अब आपका स्टेटस चेक करते रहिए, आपका यहाँ पर कितने दिन में ये चीज़ अप्रूव हो रहा है ये आप हमें कॉमेंट करके ज़रूर बताइएगा। यही तो छोटी सी अपडेट दोस्तों आपको इस वीडियो में। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में एक नए नेक्स्ट टॉपिक के साथ।